जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों का उत्तर प्रदेश स्पेशल कराने जा रहा हूं। आज मैं आप लोगों के लिए करंट अफेयर्स नहीं ला पाया, कल से करंट अफेयर्स भी आएगा और लगभग तीन से चार वीडियो उत्तर प्रदेश स्पेशल्स भी रहेंगे, उसका संपूर्ण रिवीजन होगा, Mock Test के रूप में रहेगा वो। तो चलिए, तो चलते हैं प्रश्नों की तरफ। प्रश्नों की तरफ पहुंचने के पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। तो इसमें केवल डिटेल्स नहीं दिया रहेगा, केवल ऑप्शन रहेंगे और प्रश्न रहेंगे। आपको क्वेश्चन पढ़ना है, आंसर देना है। लगभग एक सौ बयालीस क्वेश्चन है इसमें टोटल। अगर समय ज़्यादा देंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा, तो इसलिए हम प्रश्न पढ़ेंगे, ऑप्शन पढ़ेंगे, आप लोगों को आंसर बताना है, नहीं तो फिर चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए, पहला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य के लिए ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के न्यू भाऊपुर न्यू खुर्जा खंड का उद्घाटन किया? राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, उत्तर प्रदेश। तो इसका सही आंसर होगा क्या? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य ने अपने स्कूली पाठ्यक्रम में सिख गुरुओं के इतिहास को शामिल करने का फैसला किया है? राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के सभी स्कूलों में हर वर्ष सत्ताईस दिसंबर, सत्ताईस दिसंबर का दिन साहिबजादा दिवस के रूप में मनाया जाएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। किस राज्य ने ग्रामीणों के लिए वरासत, वरासत नामक एक विशेष अभियान शुरू किया है? राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड। तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश का सही आंसर होगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय किसान दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अट्ठारह दिसंबर, एक दिसंबर, तेईस दिसंबर, पच्चीस दिसंबर। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा तेईस दिसंबर। तेईस दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। राष्ट्रीय किसान दिवस भारत के पूर्व प्रधानमंत्री और किसानों के मसीहा कौन? चौधरी चरण सिंह की याद में मनाया जाता है। बात करें चौधरी चरण सिंह का जन्म, जन्म कब हुआ था? तो हुआ था तेईस दिसंबर, तेईस दिसंबर उन्नीस सौ दो में हुआ था। कहाँ जगह? गाजियापुर जिले के नूरपुर गांव में। चलिए चलते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य किसान कल्याण मिशन शुरू कर रहा है? हिमाचल प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार किसान कल्याण मिशन शुरू कर रहा है।
प्रतिष्ठित C I I I T C sustainability पुरस्कार 2020 किसने जीता? O N G C, N T P C, RailTel, Reliance. तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा N T P C. N T P C ने यह पुरस्कार जीता। चलिए अगले प्रश्न की तरफ। किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने दुबई में I T F double खिताब जीता? अंकिता रैना, रिधिमा वर्मा, सोनिया कुमारी, सानिया मिर्जा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा अंकिता रैना। चलिए अगला प्रश्न है, एसोचैम के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? विनय अरोड़ा, विनीत अग्रवाल, विजय शेखर, विकास वर्मा। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा विनीत अग्रवाल। विनीत अग्रवाल को associated chambers of commerce and industry of India यानी एसोचैम का नया अध्यक्ष बनाया गया है। चलिए अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में 5,850 करोड़ रुपए के निवेश से मेगा लेदर पार्क स्थापित किया जाएगा? लखनऊ, प्रयागराज, मिर्जापुर, कानपुर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा कानपुर। उत्तर प्रदेश के कानपुर के रमईपुर गांव में यह पार्क स्थापित किया जाएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, फिक्की यानी एफ सी सी आई मतलब फिक्की महिला स्पोर्ट्स पर्सन अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया गया? हिना शर्मा, मनु भाकर, एलावेनिल विलारी, वलारिवन या रानी रामपाल। तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा एलावेनिल वलारिवन। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय कृषि शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? 14 मार्च, 26 जून, 3 दिसंबर, 30 नवंबर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 3 दिसंबर। 3 दिसंबर को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय कृषि शिक्षा दिवस मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2020 के नाम दिया है? कैम्ब्रिज डिक्शनरी की बात की जा रही है। लॉकडाउन, क्वारंटाइन, कोविड या शटडाउन। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा क्वारंटाइन। कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने क्वारंटाइन शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2020 का नाम दिया। चलिए चलते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश सरकार ने शादियों में शादियों के लिए गैर कानूनी तरीके से धर्म परिवर्तन पर पाबंदी के लिए कितने वर्ष की सजा का प्रावधान किया गया है? दो साल, पाँच साल, आठ साल या दस साल? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा दस साल। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष वर्ल्ड टेलीविजन दिवस कब मनाया जाता है? ग्यारह नवंबर, बाईस नवंबर, छब्बीस नवंबर, इक्कीस नवंबर। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा इक्कीस नवंबर। हर साल इक्कीस नवंबर को वर्ल्ड टेलीविजन डे मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र में सबसे पहले वर्ल्ड टेलीविजन इक्कीस नवंबर उन्नीस सौ इक्कीस नवंबर और उन्नीस सौ सत्तानवे में मनाया गया था। अब भारत में दूरदर्शन की स्थापना कब हुई थी? वह हुई थी पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ उनसठ में दूरदर्शन की स्थापना भारत में हुई थी। अब भारत में कलर टीवी कब आया? वो आया उन्नीस सौ बयासी में। उन्नीस सौ बयासी में भारत में कलर टीवी आया, जिसे रंगीन टीवी भी बोलते हैं। चलिए चलिए अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लखनऊ विश्वविद्यालय के शताब्दी स्थापना दिवस समारोह में कितने रुपए का सिक्का जारी किया? शताब्दी स्थापना, शताब्दी का मतलब क्या हुआ? सौ। सौ से हमें लग गया कि यह कितने रुपए का सिक्का जारी किए होंगे, तो इसका सही आंसर भी होगा सौ रुपया। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य के मिर्जापुर और सोनभद्र में ग्रामीण जल परियोजनाओं की वर्चुअल माध्यम से आधारशिला रखी? अब किस राज्य में पड़ता है मिर्जापुर और सोनभद्र? उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर और सोनभद्र पड़ता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। विश्व शौचालय दिवस कब मनाया जाता है? उन्नीस फरवरी, तीस जुलाई, इक्कीस दिसंबर, उन्नीस नवंबर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उन्नीस नवंबर। वैश्विक स्वच्छता संकट से निपटने के लिए कार्रवाई को प्रोत्साहित करने के लिए उन्नीस नवंबर को विश्व शौचालय दिवस विश्व स्तर पर मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है आपका, a promised land, a promised land नामक पुस्तक किसने लिखी है? Donald Trump, Narendra Modi, Barack Obama, Xi Jinping. तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा Barack Obama. Barack Obama America के पूर्व राष्ट्रपति हैं। ये ए प्रॉमिस्ड लैंड नामक पुस्तक इन्होंने लिखी है। चलिए अगला प्रश्न है, कैपिटल फाउंडेशन नेशनल अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? राजकुमार राव, नरेंद्र मोदी, नरेंद्र बत्रा, शेखर सुमन। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा नरेंद्र बत्रा। भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष नरेंद्र बत्रा को कैपिटल फाउंडेशन नेशनल अवार्ड प्रदान किया गया है। नरेंद्र बत्रा को खेल में अपना योगदान देने के लिए यह अवार्ड मिला। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य में स्थित सुर सरोवर झील को हाल ही में रामसर साइट में जोड़ा गया है? छत्तीसगढ़, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में आगरा दिल्ली राजमार्ग पर स्थित मशहूर सुर सरोवर झील को अब रामसर साइट में जोड़ा गया है। सुर सरोवर झील की थीम कीथम झील भी कहते हैं इसे। सुर सरोवर झील को क्या कहते हैं? कीथम, कीथम झील भी इसे कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, professor N D Bhaduri memorial lecture award 2020 किसे सम्मानित किया गया है? डॉक्टर हिमेश चतुर्वेदी और doctor Sushant Kar, doctor Sushil Kumar, doctor Gaurav Singh. तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा डॉक्टर सुशांत कार। चलिए अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर निधि योजना के कार्यान्वयन में पहला स्थान हासिल किया है? मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, उत्तर भारत में ट्रांसजेंडर समुदाय को समर्पित पहला मेट्रो स्टेशन कौन सा है? Sohna station, Kufri station, Pride station, Haiti station. तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा प्राइड स्टेशन। प्राइड स्टेशन उत्तर भारत में ट्रांसजेंडर समुदाय को समर्पित पहला मेट्रो स्टेशन है। चलिए अगला प्रश्न है, शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? 28 फरवरी, 23 अप्रैल, 22 अक्टूबर या 10 नवंबर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 10 नवंबर। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य ने उच्च शिक्षा प्राप्त कर रहे विद्यार्थियों के लिए डिजिटल लाइब्रेरी शुरू की है? राजस्थान, राजस्थान सरकार ने, हिमाचल प्रदेश, केरल या उत्तर प्रदेश सरकार? तो कौन सा इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, आईसीसी के नए अध्यक्ष किसे चुना गया है? इमरान खान, सौरव गांगुली, हिमेश दास या ग्रेग बर्कले? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ग्रेग बर्कले। इसका सही आंसर क्या होगा? ग्रेग बर्कले। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य ने प्रदेश के हर पुलिस स्टेशन में महिला हेल्प डेस्क खोलने का निर्णय किया है?
राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, आरबीआई के खाता एग्रीगेटर फ्रेमवर्क पर लाइव होने वाला भारत का पहला बैंक कौन सा बना है? SBI bank, IndusInd bank, PNB bank, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा इंडसइंड बैंक। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, विश्व की पहली साइंतुन आधारित पुस्तक बाय बाय कोरोना का लोकार्पण किसने किया? आनंदीबेन पटेल, निर्मला, निर्मला सीतारमण, अमरजीत कौर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आनंदीबेन पटेल। चलिए अगला प्रश्न है, किस देश ने अपने एक चौक का नाम हरिवंश राय बच्चन के नाम पर रखा है? पोलैंड, अल्जीरिया, अमेरिका या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा पोलैंड। हरिवंश राय बच्चन को उन्नीस सौ छिहत्तर में, उन्नीस सौ छिहत्तर में हिंदी के प्रति उनकी सेवा के लिए उन्हें पद्म भूषण से नवाजा गया था। चलिए अगला प्रश्न है, ऑडियो विजुअल हेरिटेज के लिए विश्व दिवस कब मनाया जाता है? एक अक्टूबर, पंद्रह अक्टूबर, सत्ताईस अक्टूबर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा सत्ताईस अक्टूबर। चलिए अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? चौबीस अक्टूबर, पंद्रह अक्टूबर, सत्ताईस अक्टूबर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा चौबीस अक्टूबर। न्यूयॉर्क में चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी। तभी से प्रतिवर्ष चौबीस अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य में महिलाओं की सुरक्षा के लिए सेफ सिटी प्रोजेक्ट शुरू किया है? राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, भारतीय पर्यटक सांख्यिकी के अनुसार वर्ष 2020 में भारतीय पर्यटकों के आगमन की दृष्टि से किस राज्य ने देश में पहला स्थान हासिल किया है? राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है आपका, अंतर्राष्ट्रीय शेफ डे कब मनाया जाता है? अट्ठाईस मार्च, इकतीस मई, बीस अक्टूबर या सोलह नवंबर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा बीस अक्टूबर। अंतर्राष्ट्रीय शेफ डे 2020 की थीम क्या थी? वह थी health food for the future. चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य में महिला सुरक्षा के लिए मिशन शक्ति शुरू किया गया है? उत्तर प्रदेश, हरियाणा, केरल, पंजाब। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपका, देश में प्रॉपर्टी कार्ड वितरित करने की स्वामित्व योजना का शुभारंभ किसने किया? योगी आदित्यनाथ, नरेंद्र मोदी, शिवराज सिंह चौहान, राजनाथ सिंह। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा नरेंद्र मोदी। चलिए अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, फ्रेंच ओपन पुरुष सिंगल 2020 का खिताब किसने जीता? Roger Federer, Rafael Nadal, Novak जोकोविच या महेश भूपति। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा राफेल नडाल। स्पेन के राफेल नडाल ने सर्बिया के नोवाक जोकोविच को पराजित कर फ्रेंच ओपन पुरुष सिंगल्स 2020 का खिताब अपने नाम किया। चलिए अगला प्रश्न है, विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? 16 मार्च, 16 अप्रैल, 16 सितंबर या 16 अक्टूबर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 16 अक्टूबर। विश्व खाद्य दिवस 2020 की थीम क्या थी? ग्रो न्यूरिश सेटन टुगेदर। चलिए अगला प्रश्न है, खाद्य और कृषि संगठन के 75वें स्थापना दिवस के अवसर पर कितने रुपए के मूल्य का एक स्मारक सिक्का जारी किया गया? 75 रुपये, 50 रुपये, 100 रुपये या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 75 रुपये। बात करें खाद्य एवं कृषि संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो हुई थी 1945 में। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? 10 अक्टूबर, 10 नवंबर, 10 जनवरी या 10 अप्रैल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 10 अक्टूबर। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस पहली बार कब मनाया गया था? वो मनाया गया था उन्नीस सौ बानवे में। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भारतीय कपास के पहले ब्रांड और लोगों का लोकार्पण किसने किया? नरेंद्र सिंह तोमर, अमित शाह, योगी आदित्यनाथ या स्मृति ईरानी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा स्मृति ईरानी। चलिए अगला प्रश्न है, विश्व शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? 14 सितंबर, 5 अक्टूबर, 15 अक्टूबर या 10 दिसंबर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 5 अक्टूबर। 5 अक्टूबर को प्रतिवर्ष विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है। इस दिवस की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ चौरानवे में। विश्व शिक्षक दिवस की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी।
और विश्व शिक्षक दिवस 2020 की थीम क्या थी? वह थी teachers landing in crisis remaining the future. चलिए अगला प्रश्न है, विश्व अंतरिक्ष सप्ताह कब मनाया जाता है? 1 से 6 अक्टूबर तक, 4 से 10 अक्टूबर तक, 9 से 15 अक्टूबर तक या 14 से 20 अक्टूबर तक। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 4 से 10 अक्टूबर तक। चलिए, और विश्व अंतरिक्ष सप्ताह 2020 की थीम क्या थी? उसकी थीम थी सैटेलाइट्स इम्प्रूव लाइफ। चलिए अगली प्रश्न, अगला प्रश्न है, भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री का जन्म दिन कब मनाया जाता है? 2 अक्टूबर, 2 नवंबर, 2 सितंबर या 2 जुलाई। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 2 अक्टूबर। भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्म 2 अक्टूबर 1904 में, 2 अक्टूबर 1904 में उत्तर प्रदेश के रामनगर में हुआ था। चलिए, जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो एक बार जरूर शेयर कर दीजिए। चलिए अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य 1 करोड़ से अधिक कोविड नाइन्टीन की जांच करने वाला देश का पहला राज्य बना है? महाराष्ट्र, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार। तो इसका सही आंसर कौन होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश 1 करोड़ से अधिक कोविड नाइन्टीन की जांच करने वाला देश का पहला राज्य बना है। चलिए अगला प्रश्न है, किस महिला खिलाड़ी ने वर्ष 2019-20 के लिए All India Football Federation player of the year के रूप में चुना गया है? विनीता संधू, अमित पंघाल, संजू यादव, कमलेश कुमार। तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर क्या होगा? संजू यादव। भारतीय राष्ट्रीय महिला फुटबॉल टीम की मिडफील्डर संजू यादव को वर्ष 2019-20 सत्र के लिए All India Football Federation player of the year के रूप में चुना गया। चलिए अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में गरीब कल्याण रोजगार अभियान में कितने पुरस्कार प्राप्त किए हैं? 3, 5, 8, 2। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा 8। अब चलिए अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय खाद्य हानि और अपशिष्ट न्यूनीकरण जागरूकता दिवस कब मनाया गया? 1 सितंबर, 10 नवंबर, 19 सितंबर, 29 नवंबर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 29 सितंबर। चलिए अगला प्रश्न है, वर्ष 2020 के शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार के लिए किन्हें चुना गया है? Ahmad Bilal, Esther Johnson, professor Bushra Atiq, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा प्रोफेसर बुशरा अतीक। चलिए अगला प्रश्न है, राफेल फाइटर जेट की पहली महिला पायलट कौन बनी है? मीनाक्षी पाठक, अर्पिता कुमारी, शिवांगी सिंह, इनमें से कोई नहीं। कौन सा आंसर होगा इसका सही बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा शिवांगी सिंह। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? एक जनवरी, बारह जुलाई, छब्बीस सितंबर, चार अप्रैल। इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा छब्बीस सितंबर। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य ने छात्रों के मार्गदर्शन के लिए एकीकृत पोर्टल यूराइज लॉन्च किया? महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, छत्तीसगढ़। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में अंत्योदय दिवस कब मनाया जाता है? ग्यारह सितंबर, पच्चीस सितंबर, अट्ठाईस अक्टूबर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा पच्चीस सितंबर। चलिए अगला प्रश्न है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जयंती कब मनाई जाती है? ग्यारह सितंबर, पच्चीस सितंबर, अट्ठाईस अक्टूबर, बीस जुलाई। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका भी सही आंसर पच्चीस सितंबर। भारतीय अर्थशास्त्री, समाजशास्त्री, पत्रकार और महान चिंतक दीनदयाल उपाध्याय का जन्म 25 सितंबर 1916 को हुआ था। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के नोएडा में कितने एकड़ में फिल्म सिटी बनाई जाएगी? 500 एकड़ में, 1000 एकड़ में, 2000 एकड़ में, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा 1000 एकड़ में। चलिए, किस राज्य में महाभारत अनुसंधान केंद्र बनाया जाएगा? हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न, कौन सा देश एसडीजी के लिए सॉवरेन बॉन्ड जारी करने वाला दुनिया का पहला देश बना है? ग्रीस, मेक्सिको, ऑस्ट्रेलिया, भारत। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा मेक्सिको। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न तरफ। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस कब मनाया जाता है? 8 सितंबर, 18 अक्टूबर, 18 सितंबर, 19 सितंबर। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा 18 सितंबर। 18 सितंबर 2020 को, सॉरी 2020 को पहली बार वैश्विक स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस मनाया गया। चलिए अगला प्रश्न है, international day south south cooperation कब मनाया जाता है? 12 सितंबर, 18 अक्टूबर, 18 सितंबर, 19 सितंबर। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 12 सितंबर। प्रत्येक वर्ष 12 सितंबर को international day for south south cooperation यानी दक्षिण दक्षिण सहयोग का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, सितंबर को देश भर किस रूप में मनाया जा रहा है? राष्ट्रीय पोषण मास, राष्ट्रीय पोषण त्यौहार, राष्ट्रीय पोषण तत्व, राष्ट्रीय पोषण वर्ष। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा राष्ट्रीय पोषण मास। चलिए अगला प्रश्न है, यूएस ओपन 2020 पुरुष का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता? Dominic Thiem, Rafael Nadal, Novak जोकोविच या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा डोमिनिक थियम। यूएस ओपन 2020 पुरुष का खिताब डोमिनिक थियम ने जीता। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य ने मेजर ध्यानचंद विजय पथ योजना शुरू की है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा, कर्नाटक। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार ने मेजर ध्यानचंद विजय पथ योजना शुरू की है। इस योजना के तहत उत्तर प्रदेश राज्य के उन्नीस अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों के घरों तक पक्की सड़क बनाई जाएगी। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य के बागपत जिले के सादिकपुर सिनौली में स्थित पुरातात्विक स्थल वह अवशेषों को राष्ट्रीय महत्व का घोषित किया गया है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा, कर्नाटक। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य में किस राज्य में कुपोषित परिवारों को मुख्यमंत्री बेसहारा गोवंश सहभागिता योजना के तहत गाय दी जाएगी? उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा, हरियाणा सरकार द्वारा, कर्नाटक सरकार द्वारा। तो यह इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, मंडुआडीह स्टेशन का नाम बदलकर अब क्या किया गया है? Bareilly station, Banaras station, Mathura station या अयोध्या स्टेशन। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा बनारस स्टेशन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकसभा सीट वाराणसी के मंडुआडीह रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर अब बनारस स्टेशन किया गया है। चलिए अगला प्रश्न है, मेजर ध्यानचंद अवार्ड के लिए पुरस्कार की राशि बढ़ाकर कितनी की गई है? दस लाख, बीस लाख, पाँच लाख, पंद्रह लाख। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा, बताइए आप लोग, इसका सही आंसर होगा दस लाख। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य ने एनआरआई यूनिफाइड पोर्टल शुरू किया है? केरल, गोवा, बिहार, उत्तर प्रदेश। तो बताइए आप लोग इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश ने बुंदेलखंड जल संकट से निपटने के लिए किस देश के साथ साझेदारी की है? कनाडा, इजरायल, पाकिस्तान, बांग्लादेश। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग, इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा इजरायल। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, विश्व फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? बीस अगस्त, पंद्रह अगस्त, पच्चीस अगस्त या उन्नीस अगस्त। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उन्नीस अगस्त। इसका विश्व फोटोग्राफी दिवस मनाने की शुरुआत कब की गई थी? वो की गई थी सन दो हज़ार में। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कृषि विकास के लिए कितने रुपए का एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर लॉन्च किया है? एक लाख करोड़ रुपए, दो लाख करोड़ रुपए, पाँच लाख करोड़ रुपए या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा एक लाख करोड़ रुपए। चलिए अगला प्रश्न है, UPSC के चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? गौरव कुमार, प्रदीप कुमार जोशी, नरेश कुमार या इनमें से कोई नहीं। तो इसे बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा प्रदीप कुमार जोशी। चलिए अगला प्रश्न है, टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 की मेजबानी किस देश को मिली है? न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, भारत या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा भारत। भारत का सही आंसर होगा। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने भारत को टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 की मेजबानी दी है। चलिए अगला प्रश्न है, विश्व जूनोसिस यानी जूनोटिक दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जुलाई, चार जुलाई, छः जुलाई या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा छः जुलाई। चलिए अगला प्रश्न है, देश का सबसे बड़ा प्लाज्मा बैंक किस शहर में बनाया जा रहा है? लखनऊ, प्रयागराज, जौनपुर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा लखनऊ। उत्तर प्रदेश के लखनऊ के केजीएमयू यानी किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी में देश का सबसे बड़ा प्लाज्मा बैंक बनाया जा रहा है। इसमें 830 यूनिट प्लाज्मा संग्रह किया जा सकेगा। चलिए अगला प्रश्न है, विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया जाता है? 5 जुलाई, 5 सितंबर, 15 जुलाई या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 15 जुलाई। हर साल 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, गंगा नदी के पुनरुद्धार के लिए विश्व बैंक ने कितने डॉलर उपलब्ध कराएगा? 10 करोड़ डॉलर, 50 करोड़ डॉलर, 40 करोड़ डॉलर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 40 करोड़ डॉलर। गंगा नदी के पुनरुद्धार के लिए विश्व बैंक 40 करोड़ डॉलर उपलब्ध कराएगा। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने किसानों के लिए उर्वरक वितरण कार्यक्रम शुरू किया है? कर्नाटक, केरल, उत्तर प्रदेश या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। अगर जिन लोगों को यह पीडीएफ चाहिए, जितने भी क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ यहाँ जगह, अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके टेलीग्राम चैनल को मेरे ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ आपको मिल जाएगा इसका पीडीएफ। तो चलिए अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस कब मनाया जाता है? जुलाई के पहले शनिवार को, जुलाई के पहले सोमवार को, जुलाई के पहले मंगलवार को या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा जुलाई के पहले शनिवार को। चलिए अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस कब मनाया जाता है? 1 जुलाई, 1 सितंबर, 1 जून या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 1 जुलाई। 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस के रूप में मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, संयुक्त अरब अमीरात ने मार्स मिशन लॉन्च करने वाला दुनिया का कौन सा देश बना है? पांचवा, सातवां, आठवां या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा आप लोग? इसका सही आंसर होगा सातवां। चलिए अगला प्रश्न है, गरीब कल्याण रोजगार अभियान वेब पोर्टल को लॉन्च किसने किया है? योगी आदित्यनाथ, नरेंद्र मोदी, नरेंद्र सिंह तोमर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा नरेंद्र सिंह तोमर। चलिए अगला प्रश्न है, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग दिवस कब मनाया जाता है? यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग दिवस कब मनाया जाता है? तेईस जनवरी, सत्ताईस जून, तीस जून या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर बताइए आप लोग क्या होगा? इसका सही आंसर होगा सत्ताईस जून। चलिए अगला प्रश्न है, आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार अभियान का शुभारंभ किसने किया? योगी आदित्यनाथ, आनंदीबेन पटेल, नरेंद्र मोदी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 26 जून 2020 को आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार अभियान का शुभारंभ किया। यह अभियान रोजगार प्रदान करने, स्थानीय उद्यमिता को बढ़ावा देने पर विशेष रूप से केंद्रित है। चलिए अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? तीस जून, तेईस जून, तेईस जुलाई या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा तेईस जुलाई। तो प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस तेईस जुलाई को, सॉरी तेईस जून होगा इसका सही आंसर, तेईस जून होगा, तेईस जून को मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, इक्कीस जून 2020 को कौन सा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया? 2020 की बात की जा रही है, 2021 की नहीं। तीसरा, सातवां, छठा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा छठा। और 2021 की बात करें तो, तो सातवां। चलिए अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में 50 लाख साल पुराने विलुप्त हाथी का जीवाश्म मिला है? उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में राज्य के चौथे इंटरनेशनल एयरपोर्ट को मंजूरी मिली है? लखनऊ, कुशीनगर, नोएडा, प्रयागराज। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा कुशीनगर। चलिए अगला प्रश्न है, देश का कौन सा राज्य मनरेगा के अंतर्गत कामगारों को रोजगार उपलब्ध कराने में देश का शीर्ष राज्य बन गया है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, बाल श्रमिक विद्या योजना किस राज्य में शुरू की है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु या आंध्र प्रदेश। तो इसका भी सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 12 जून दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस को बाल श्रमिक विद्या योजना का शुभारंभ किया। चलिए अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने रेहड़ी पटरी और छोटी दुकान चलाने वालों के लिए कौन सी योजना शुरू की है? पीएम स्वनिधि योजना, पीएम जन जीवन योजना, पीएम सहयोग योजना या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा पीएम स्वनिधि योजना। चलिए अगला प्रश्न है, किस भारतीय को medal of the sorry medal of the order of Australia से सम्मानित किया गया है? रमाकांत दास, शोभा शेखर, निशा कुमारी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा शोभा शेखर। चलिए अगला प्रश्न है, विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? बारह जून, बारह जुलाई, बारह सितंबर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा बारह जून। प्रत्येक वर्ष बारह जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस के रूप में मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, दो हज़ार बाईस महिला एशियाई कप की मेजबानी किस देश को मिली है? चीन, भारत, ऑस्ट्रेलिया या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा भारत। एशियाई फुटबॉल महासंघ ने दो हज़ार बाईस महिला एशियाई कप की मेजबानी भारत को दी है। यह पहली बार है जब भारत इस कप की मेजबानी करेगा। एशियाई फुटबॉल महासंघ का मुख्यालय मलेशिया के कुआलालंपुर में है। चलिए अगला प्रश्न है, दो हज़ार बीस का प्रतिष्ठित रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड किस भारतीय को मिला है? विवेक ओबराय, जावेद अख्तर, महेश भट्ट या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा जावेद अख्तर। भारतीय शायर और गीतकार जावेद अख्तर को प्रतिष्ठित रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार दो हज़ार बीस से सम्मानित किया गया है। हर वर्ष यह पुरस्कार अंग्रेजी विकासवादी जीव विज्ञानी रिचर्ड डॉकिंस के नाम पर दिया जाता है। यह पुरस्कार वर्ष दो हज़ार तीन में वर्ष दो हज़ार तीन में शुरू किया गया था। चलिए अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने हेल्थ केयर प्रोडक्ट से संबंधित कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? यहाँ लॉन्च होगा, लॉन्च किया है जीवन पोर्टल, हर पथ पोर्टल, आरोग्य पथ पोर्टल या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा आरोग्य पथ पोर्टल। चलिए अगला प्रश्न है, कौन सी सॉरी भारत कौन सी बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य बना है? पांचवी बार, आठवीं बार, चौथी बार या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा आठवीं बार। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न तरफ। अगला प्रश्न है, किस भारतीय को पहली बार UN military gender advocate award मिला है? Major Malti Madhav, major Suman Gawani, major Asha Rani या मेजर निशा कुमारी? तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा मेजर सुमन गवानी। चलिए अगला प्रश्न है, वन स्टेट वन गेम के तहत 2028 ओलंपिक के लिए खेल मंत्रालय ने कितने गेम्स चुने हैं? 10, 14, 25, 20। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 14। खेल मंत्रालय ने वन स्टेट वन गेम के तहत 2028 ओलंपिक खेल के लिए 14 गेम्स चुने हैं। इसके तहत प्रत्येक चुने गए राज्य में चुने गए खेल को विशेष प्रोत्साहन दिया जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य ने सरकार ने सॉरी किस राज्य सरकार ने आयुष कवच नामक एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? मध्य प्रदेश, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश या उत्तर प्रदेश? तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार ने आयुष मंत्रालय द्वारा विकसित आयुष कवच नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। यह एप्लीकेशन कोविड नाइन्टीन से लड़ने की प्रक्रिया में प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने के लिए स्वास्थ्य उपचार और उपाय प्रदान करने के उद्देश्य से शुरू किया गया है। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य ने गोरखपुर टेराकोटा को जीआई टैग मिला है? मध्य प्रदेश, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो गोरखपुर कहाँ पड़ता है? उत्तर प्रदेश, इसलिए इसका सही आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, केंद्रीय प्लास्टिक इंजीनियरिंग एवं प्रौद्योगिकी संस्थान का नाम बदलकर अब क्या किया गया है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? केंद्रीय पेट्रो रसायन इंजीनियरिंग एवं प्रौद्योगिकी संस्थान, सेंट्रल न्यू इंजीनियरिंग एवं प्रौद्योगिकी संस्थान या न्यून इंजीनियरिंग एवं प्रौद्योगिकी संस्थान। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा केंद्रीय पेट्रो रसायन इंजीनियरिंग एवं प्रौद्योगिकी संस्थान। चलिए अगला प्रश्न है, Christophe Marie Max sorry Christophe Marie X पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? क्वैरसा अब्दुल करीम, आदेश मेहरा, निहाल सिंह या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा क्वैरसा अब्दुल करीम। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में आतंकवादी विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? 21 अप्रैल, इक्कीस जून, इक्कीस मई या इकतीस जुलाई। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा इक्कीस मई। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य ने सॉरी किस राज्य सरकार ने 800 किलोमीटर सड़क को हर्बल सड़क के रूप में विकसित करने का फैसला किया है? हरियाणा, केरल, असम, उत्तर प्रदेश। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य ने वेयर हाउस ऑफ लॉजिस्टिक को उद्योग का दर्जा प्रदान किया? कर्नाटक, केरल, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न तरफ। अगला प्रश्न है, विश्व थायराइड दिवस कब मनाया जाता है? दो मई, पच्चीस मई, दो जून, अठारह मई। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा पच्चीस मई। चलिए अगला प्रश्न है, विदेशों में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए केंद्र सरकार ने कौन सा मिशन शुरू किया? जय हो भारत, चलो स्वदेश, वंदे भारत मिशन या वंदे मातरम। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा वंदे भारत मिशन। कोरोना वायरस की वजह से दुनिया भर में फंसे भारतीयों को लाने के लिए केंद्र सरकार ने वंदे भारत मिशन शुरू किया। चलिए अगला प्रश्न है, आयुष्मान भारत दिवस कब मनाया गया? तीन अप्रैल, आठ अप्रैल, तीस अप्रैल या उन्नीस अप्रैल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा तीस अप्रैल। भारत ने तीस अप्रैल को आयुष्मान भारत दिवस मनाया। आयुष्मान भारत योजना के तहत गरीबों को प्रतिवर्ष पाँच लाख रुपए का परिवार कवर दिया जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य वर्चुअल कोर्ट के जरिए अदालत में सुनवाई शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बना है? आंध्र प्रदेश, राजस्थान, मिजोरम या उत्तर प्रदेश। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला अगला प्रश्न है, किसे केंद्रीय सतर्कता आयोग का नया प्रमुख बनाया गया है? सुरेश एन पटेल, संजय कोठारी, मनोज दहिया, टी चंद्रशेखर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा सुरेश एन पटेल। चलिए अगला प्रश्न है, विदेश मंत्रालय का नया प्रवक्ता किन्हें बनाया गया है? सुरेश एन पटेल, अनुराग ठाकुर, मनोज दहिया या अनुराग श्रीवास्तव। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा अनुराग श्रीवास्तव। चलिए अगला प्रश्न है, मशहूर हस्ती शांति हीरानंद चावला का हाल ही में निधन हो गया, वह कौन थी? लेखिका, गायिका, अभिनेत्री या राजनीतिज्ञ? तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा गायिका। चलिए अगला प्रश्न है, किस भारतीय को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बाहरी सलाहकार समूह का सदस्य बनाया गया है? के वी कामत, रघुराम राजन, दीपक पटेल या के राजशेखर? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा रघुराम राजन। चलिए अगला प्रश्न है, कोविड नाइन्टीन के लिए फुल परीक्षण शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना था? हरियाणा, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश या बिहार? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती कब मनाई जाती है? एक अप्रैल, चौदह सितंबर, दस जनवरी या चौदह अप्रैल? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा चौदह अप्रैल। हर साल चौदह अप्रैल को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती मनाई जाती है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती का जन्म चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में, सॉरी इक्यानवे में हुआ था। चलिए बात करें, वह यानी भीमराव अंबेडकर स्वतंत्र भारत के पहले कानून एवं न्याय मंत्री थे। चलिए अगला प्रश्न है, हिंदू पुरस्कार 2019 से किन्हें सम्मानित किया गया? 2019 की बात की जा रही है। राजेश्वर एवं हिमेश दास, रवीश और कबीर सिंह, आकाश सिंह और रवि गोयल, मिर्जा वहीद और संतनु दास। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा मिर्जा वहीद और संतनु दास। चलिए अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल, एक मार्च, एक मई, एक जून। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा एक अप्रैल। एक अप्रैल को भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना दिवस मनाया जाता है। एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम उन्नीस सौ चौंतीस के प्रावधानों के अनुसार भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई थी और उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रीयकरण के बाद भारतीय रिजर्व बैंक सरकार के अधीन है। चलिए अगला प्रश्न है, देश का देश का पहला देश का पहला प्राकृतिक स्लज शुद्धिकरण संयंत्र कौन सा संस्थान बना रहा है? Jamia Millia university, Aligarh Muslim university, Delhi university या इलाहाबाद यूनिवर्सिटी? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। चलिए अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में कौशल विकास के लिए कितनी नई योजनाएं शुरू की हैं? दो, तीन, चार, पाँच। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा तीन। तीन योजनाएं शुरू की हैं। कौन कौन? एक है कौशल शतरंग शतरंग योजना, एक है युवा हब योजना और मुख्यमंत्री ऑपरेटिंग सिस्टम योजना या मुख्यमंत्री ऑपरेट सिस्टम योजना। चलिए अगला प्रश्न है, वैश्विक पशु संरक्षण सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला? दूसरा, तीसरा, चौथा या पांचवा? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा दूसरा। अंतर्राष्ट्रीय पशु कल्याण संस्था द्वारा जारी वैश्विक पशु संरक्षण सूचकांक 2020 में भारत को दूसरा स्थान मिला। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य ने विरोध प्रदर्शन के दौरान हुए नुकसान की भरपाई के लिए अध्यादेश पारित किया? तमिलनाडु, दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, विश्व टीबी दिवस कब मनाया जाता है? 3 मार्च, 6 अप्रैल, 24 मार्च, 24 जनवरी। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 24 मार्च। 24 मार्च को प्रतिवर्ष विश्व टीबी दिवस यानी क्षय रोग दिवस मनाया जाता है। सन अठारह सौ बयासी, सन अठारह सौ बयासी में इसी दिन को डॉक्टर रॉबर्ट कोच द्वारा क्षय रोग पैदा करने वाले बैक्टीरिया की खोज की गई थी। और टीबी का पूरा नाम अगर पूछे तो क्या है? ट्यूबरकुल बेसिलाई। चलिए अगला प्रश्न है, विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? 3 मार्च, 23 मार्च, 24 मार्च, 24 जनवरी। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा 23 मार्च। प्रत्येक वर्ष 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र की हैप्पीनेस इंडेक्स 2020 की रिपोर्ट में भारत को कौन सा स्थान मिला? निन्यानवेवां, एक सौ इक्कीसवां, एक सौ चालीस, चौवालीसवां या एक सौ चालीसवां? तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा एक सौ चौवालीसवां। संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी एक सौ छप्पन देशों में, एक सौ छप्पन देशों में भारत का स्थान एक सौ चौवालीसवां है। चलिए अगला प्रश्न है, बीबीसी ने किस खिलाड़ी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया है? रानी रामपाल, अंजलि यादव, पीटी उषा, हरमनप्रीत कौर। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा पीटी उषा। चलिए, बीबीसी ने मार्च 2020 में पूर्व एथलीट्स खिलाड़ी पीटी उषा को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया या प्रदान किया गया। चलिए अगला प्रश्न है, टाइम मैगजीन ने 1976 की बात की जा रही है, 1976 की वुमन ऑफ द ईयर किन्हें चुना गया था? 1976 की बात की जा रही है, इंदिरा गांधी, सोनिया गांधी, सुषमा स्वराज या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा इंदिरा गांधी। चलिए अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? एक मार्च, आठ अप्रैल, आठ मार्च, पच्चीस मार्च। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा आठ मार्च। चलिए अगला प्रश्न है, भारतीय क्रिकेट टीम का नया चीफ सिलेक्टर किन्हें बनाया गया है? सुनील जोशी, अजय केतन, राजेश माहेश्वरी या इनमें से कोई नहीं। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा सुनील जोशी। चलिए अगला प्रश्न है, देश में पहली बार किस यूनिवर्सिटी में गर्भ संस्कार पर डिप्लोमा कोर्स की शुरुआत की जा रही है? Lucknow university, Allahabad university, Jaipur university या इंदौर यूनिवर्सिटी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा लखनऊ यूनिवर्सिटी। चलिए अगला प्रश्न है, चित्रकूट में दो सौ सत्तानवे किलोमीटर लंबे बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की नींव किसने रखी? योगी आदित्यनाथ, अमित शाह, नरेंद्र मोदी या आनंदीबेन पटेल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा नरेंद्र मोदी। चलिए अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? अट्ठाईस फरवरी, अट्ठाईस जनवरी, इकतीस जुलाई या पंद्रह अक्टूबर। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा अट्ठाईस फरवरी। चलिए अगला प्रश्न है, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट का चेयरमैन किन्हें चुना गया है? स्वामी नारायण देव, नरेंद्र मोदी, पंडित रविशंकर या महंत नृत्य गोपाल दास। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा महंत नृत्य गोपाल दास। चलिए अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश सरकार ने वित्तीय वर्ष 2020-2021 के लिए कितना बजट पेश किया? तीन लाख तीन हजार आठ सौ साठ करोड़ रुपए, चार लाख चार तीन हजार आठ सौ साठ करोड़ रुपए या बारह लाख छः हजार आठ सौ साठ करोड़ रुपए या पाँच लाख बारह हजार आठ सौ साठ करोड़ रुपए। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा पाँच लाख बारह हजार आठ सौ साठ करोड़ रुपए। चलिए अगला प्रश्न है, काशी महाकाल एक्सप्रेस किन शहरों के बीच चलाई गई है? वाराणसी और झांसी के बीच, वाराणसी और इंदौर के बीच, प्रयागराज और इंदौर के बीच या प्रयागराज और वाराणसी के बीच। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा वाराणसी और इंदौर के बीच। चलिए अगला प्रश्न है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने किसके साथ मिलकर सूर्य के अध्ययन के लिए सोलर ऑर्बिटर मिशन लॉन्च किया है? इसरो, नासा, डीआरडीओ या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा नासा। चलिए अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, पाँच साल से कम उम्र के बच्चों का आधार कार्ड का रंग क्या है? काला रंग, नीला रंग, लाल रंग या इनमें से कोई नहीं? इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा नीला रंग। चलिए अगला प्रश्न है, कौन भारतीय ब्रिटेन के नए वित्त मंत्री बने हैं? मतलब भारतीय की बात की जा रही है, ब्रिटेन के नए वित्त मंत्री बने हैं अहमद पटेल, ऋषि सुनाक, दीपक भारद्वाज या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऋषि सुनाक। चलिए अगला प्रश्न है, किस देश में फरवरी 2020 में पहला हिंदू विश्वविद्यालय खुला है? मालदीव, इंडोनेशिया, मलेशिया, बांग्लादेश। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा इंडोनेशिया। मुस्लिम बहुल देश इंडोनेशिया में पहला हिंदू विश्वविद्यालय फरवरी 2020 में शुरू किया गया है। अगला प्रश्न है, 2019 में Hindi word of the year किसे घोषित किया गया? 2019 की बात की जा रही है। संविधान, महान, सखी या साथी? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा संविधान। चलिए अगला प्रश्न है, कौन सा देश दूसरा सबसे बड़ा स्मार्टफोन मार्केट बन गया है? अमेरिका, भारत, चीन, जापान। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए आप लोग। इसका सही आंसर होगा भारत। अब पहले की बात की जाए तो पहला कौन है? अमेरिका। भारत दूसरा देश सबसे बड़ा स्मार्टफोन मार्केट बन गया है और पहले की बात की जाए तो पहला अमेरिका है। तो चलिए ये थे UttarPradeshSpecial Part 1। तो अभी इसके तीन चार वीडियो, तीन चार पार्ट और लाएंगे, यानी तीन चार वीडियो में। तो कल से करंट अफेयर भी सुबह आएगा और दिन में लगभग दोपहर में ये UttarPradeshSpecial भी डालेंगे। तो आप लोग दोनों वीडियो देखिएगा, सपोर्ट करिएगा। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और अगर पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम चैनल जाके ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, नीचे वहाँ दिया हुआ है लिंक, उसको ज्वाइन कर लीजिए। तो अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करिएगा।